महाराजा अग्रिसेन टेक्निकल एजुकेशन सोसाइटी के तत्वाधान में आयुजीत इस संस्तान में आज के इन्वल्डे वार्षिक उस्थो पर आप सब को बहुत-बहुत शुबकामना है बहुत-बहुत बढ़ाई महाराजा अग्रिसेन जी के विचार उनके कारे उनकी पेड़ना उनका संदेश आज भी देश और संपुर्ण विष्व के अंदर एक नव निर्मानिक्ति और उनका संदेश जाता है उस समय के वो शाशक थे लेकिन शाशक होने के बाद भी उन्होंने एक सरुषिष प्रशाशन के रूप में उस समय के राज्य को एक दिशादी एक रुपे एक एट की नव निर्मान की इंफाश्टर्चर के माध्यम से सामाजिक कल्यान हो जंजन का कल्यान हो आज इतने वर्षों बाद भी जब मैं देखता हूं कि उस समय का विचार था कि देश में अगर कोई भी शाशन करने वाला वेक्ति हो वह इंफाश्टर्च के माध्यम से हमारे देश में एक इस्टूटूशन खड़ा करेगा जिसमें हमारे बच्चे अच्छी शिक्षा प्राप्त कर सकें देश में अच्छी रोड कनेक्टिविटी हो अच्छी रेल कनेक्टिविटी हो अच्छी एल कनेक्टिविटी हो अच्छी जलवायू कनेक्टिविटी हो इससे देश सम्रद और कुशाल होता है और वही दिशा आज हमें देश में दिख रही है पधानमंती नईन्द मोदी जी के नितत में एक नई दिशा कि भारत प्रगती के और कुशाली के और बढ़ रहा है और मैं कह सकता हूँ कि भारत को प्रगती और कुशाली उस उचायों पर ले जाने में अगर सबसे बड़ा योगदान है तो हमारे नोजवान विध्यारतियों का है उनकी बौदिक शम्ता उनका तक्निकी ज्ञान उनकी शिक्षा और अन्भव और संस्कार के माध्यम से आज देश मिनी दुनिया के अंदर भारत के नोजवानों के कारण भारती सम्रद्य कुशाली बढ़ी है और आज हमें ये विश्वास भरोसा रहता है कि दुनिया के अंदर आने वाले समय के अंदर भारत आर्थिक और सामाजिक्षित के परिवर्तन में सबसे अग्रिम प्रदेश होगा तो उसका कारण आप जैसे नोजवान हो आज में विशेश और से मोके पर इस इस्तुटूशन के थे संस्तापक जो लगातार चाहे शिक्षा का मीड़िवर्त होव कि अधार्स हृत हो जिन्होंने सामाजिक जीवन से लेकर राजनिती जीवन तक अपना सारा जिवन समर्पित किया स्री नंद किशोर गर्ग जी हमारे राज्यसभा के सदश और आइसी एई के नेशनल प्रसिडेंट जिन्हों ने बहुत बड़ा योगदान चाटेट एकाउंटेंट संस्ता को दिया जहां पार्दश्रीता है जवाब देई है जहां सही कहा उन्हों कि इतने साल बाद भी बिना सरकार के नियंतर्ण के इस संस्तान में इतनी पार्दश्रीता है कि कभी भी इतने एक्जाम होने के बाद भी कभी संस्तान पर सवाल जो था और अभी राज्यसभा के हमारे सदश अंडी गुपता जी विनित गुपता लोहिया जी जिस संस्तान के चैर मेंने मुरादाबाद रहते हैं आत्पंदिर्बा भारत के और बढ़ने के लिए वहां के लोगों को रोजगार दे रहे हैं और वहां से एक्ष्पोर्ट करकर दुनिया के अंदर भारत के अंदर विदेशी धन ला रहे हैं स्री एस्पी गुपता जी टियार गर्ग जी सुंदरलाल गोयल जी आरके गुपता जी मोहनलाल गर्ग जी जग्दिश मित्तल जी जी साब अगरवाल जी मैं सभी संस्तान के ट्रश्टी उनको बहुत-बहुत साथवाद देता हूं बधाय देता हूं जिनके प्रयाश से आज ये संस्तान लगातार काम कर रही हैं साथ ही अगर इंफ्रास्टर्चर खड़ा करना एक हमारा लक्ष होता ए लेकिन उन्फ्रास्टर्चर में सबसे बड़ा काम होता है वहां के प्रोपेसर वहां के पढ़ाने वालों का और मैं उन सब को विशेशूप से धन्यवाद देता हूं यहां के वाइस चांसर यहां के प्रोपेसरों को जिनोंने अथक प्रयासों से इस संस्तान का नाम देश में किया है विध्यार्ति साथियों समय बदलते दोर का है और इस बदलते दोर के अंदर मुझे कुशी है कि दुनिया के बदलते दोर में भारत का विध्यार्ति सबसे आगे है और इसलिए आज हम सुष्णा प्रोध्योगी के आईटी की जब बात करते हैं इन्फोर्मेशन टेक्नोलोजी की जब बात करते हैं उसके माध्यम से नहीं इनोविशन की बात करते हैं तो दुनिया अगर सबसे पहले देखती तो भारत के नोजवानों की और देखती मैं दुनिया के कई विक्षित देशों के अंदर गया जो मैं के सकते हैं कि दुनिया के सबसे बढ़ती अर्थवेस्ता तक्नीकी के रूप में हर शित्य के अंदर आगे हैं लेकिन वहाँ पर भी मैंने जब देखा कि वहाँ पर अगर उस देश में किसी का योगदान है तो भारत के नौजवानों का है मैं पिछली बार जापान गया जर्मनी गया तो मैंने पूछा कि यहां भारत का कौन विक्ती रहता है तो जापान में का एक कोलोनीज बनी हुए है जिसमें भारत का इंफोर्मेशन टेक्नोलोजी का नोजवान इस दीश के अंदर सबसे प्रकतिशील में काम करता है मैं जर्मनी में गया तुमें ने देखा तो मुझे लगा कि भारत के अंदर कितना टैलेंट है अमरिका के अंदर आप चले जाएं वह जितने अच्छे सर्शेश डॉक्टर हैं किस के हैं भारत के दुनिया के अंदर आप जितनी दुनिया में देखोगी जो दुनिया का सबसे विक्सित राष्ट है उस विक्सित राष्ट के अंदर कहीं ने कहीं अगर कंट्रिबूशन है तो भारत के नोजवानों का है इसलिए हम कह सकते हैं कि हमारे भारत के नोजवानों की बोधिक शम्ता अध्भुत है अध्भुत आत्मिश्वास है कारे के प्रति समर्पित भाव है यही हमारी तागत व शक्ति है कि आज दुनिया के अंदर भारत का नोजवान नेतर्ट कर रहा है इसलिए साथियों जब हम यहां पढ़ रहे हैं तो अलग-अलग सेक्टर के अंदर पढ़ रहे हैं और हम जिस भी सेक्टर में हमारी पढ़ाई है चाए टेक्निकल में हो चाए लोग के अंदर हो चाए सूसना प्रोध्योगी में हो संचार माध्यम के अंदर हो पत्यकारिता में हो हर सेक्टर के अंदर हमको दुनिया से सबसे सरशेष्ट करना है यही हमारा संकल्प होना चाहिए और इसी संकल्प के साथ हमें काम करना चाहिए कि दुनिया में अगर टेक्निकल और इनोवेशन के अंदर दुनिया के अंदर अगर कहीं सबसे ज्यादा तेजी से होगा तो भारत में होगा तो भारत में होगा तो मैं करूंगा यह विचार हमारे मन में होना ची जब सपने बड़े होंगे तो सपनों को प्राप्त करने के लिए उतनी तागत आएगी उतना यात्मिश्वास आएगा जब सपने छोटे देखेंगे तो हमारा विचार भी छोटा होगा हमारा लक्ष भी छोटा होगा लेकिन हमारा सपने बड़े होंगे तो इस लक्ष को प्राप्त करने के लिए इतनी जनून तागत भी हम में आएगी और यह हमारे नोजवान के अंदर है अरे दुनिया के अंदर चल जाओ भारत के नोजवान जो गाओं के अंदर भी रहता है जाओं उसके पास संसादन नहीं है महां का नोजवान भी अभी आपको एंदी गुप्ता जी ने बताए किस तरीके से उन्होंने पढ़ाई की एक परसेंट रिजल रहता है चार्टेड एक परसेंट उस समय जब पढ़तियों में शायद लेकिन उन्होंने उस समय भी लक्ष था कि मुझे चार्टेड एकाउंटेंट बनना है उस अभाव में भी उन्होंने शिक्षापत करके चार्टेड एकाउंट बने आज देश की सबसे बैटर चार्टेड एकाउंटेंट इसलिए हम जिस सित्म में काम कर रहे हैं हमी सबसे सरुषिष्ट काम करेंगे मैं ही सबसे बैतर काम करूंगा यह हमारे मन में जनून में होना चाहिए आप अगर यह हमारे जनून में हूआ कि यह मारे सपनों में हूआ क्यों में अखिच उने होंगे कि दुनिया के अंदर हर स्इथ्व कर नेंदर विक्सीत रूल से आगे बड़ेगा चाहिए सोशल स्क्राउच्ण चाही एकिर में पड़ेगा तो भार्चम बड़ेगा तो हम हम उन विक्षित राष्टों से इन इन्फास्टर्चर में अभी मुकाबला कर पाएंगे इन अन्र सेक्टर में मुकाबला कर पाएंगे, हम दुनिया के अंदर कह सकते हैं भारत सबसे अग्रिम परती का देश होगा, भारत विश्व गुरोगा तो किसकी तागत पर होगा भारत के नोजवानों की तागत पर होगा हमारी बोधिक शम्ता और स्रम्शक्ति तागत के आधार पर होगा हमारे पास यही तागत बढ़ी है और दुनिया में यही तागत कम होती जा रही है और हमारी यही तागत बढ़ उसलिए जब मैं आपको देखताउं तो आपके अंदर मैं सपनों को देखताउं तो मुझे भी नई ह्शक्ति मिलती है मैं भी मेरे जनप्रतियों को यह आगर करता हूं कि हम Nати कोशिश करना चाहिए कि हम हमारे जहां भी हमें जन्ता ने चुन कर भेजा है चाहे सांसद मेरी रूप में एक जन्परति निती का जन्ता इस अपेख्षा आकांशा के साथ भेजती है कि जन्परति मेरी अपेक्षा आकांशाओं को पूरा करेगा वहां की नियोजन वहां की कार्योजना ऐसी बनाएगा जिस कार्योजना के आधार पर देश में सामाजिक आर्थिक परिवर्तन हो और उसमें जब गाउं में जाएगा तो उसकी नजर होगी कि केसा मेरा स्कूल होना चीए यहां पढ़ने वाले बच्चों को दुनिया के केसे में नई तक्नीकी की शिक्षा दिरा सकता हूं आधुनिक शिक्षा दिरा सकता हूं ताकि गाउं में बेटा नोजवान भी दुनिया को देख सके और बदल पते परिपेक्श में अपने सपनों को पूरा कर सके यह सोच हम अगर जन्पतिद्यों की होगी कि मेरे गाउं में एक अच्छा इस्कूल होना चीए हॉस्पिटिल होना चीए पीने का पानी होना चीए रोड कनेक्टिविटी होना चीए डिजिटल होना चीए मेरे गाउं में वाइफाई होना चीए ये अगर सोच हमारे जन्पतियों की बनने लगी तो हम जल्दी सामाजी का आर्थिक परिवर्तन करके अपने लक्षों को प्राप्ट करें हम आजादी का अमरत मौसव मना रहे हैं हमें आजादी को प्राप्ट के 75 साल हो गए ये अमरत मौसव हमारे लिए संक्र्ब का पर होना ची हम सब के लिए एक निश्चित समय पर जब भारत की आजादी की सो साल हो तब निश्चित लक्षों के आधार पर हम सो साल बाद दुनिया के अंदर सबसे आगे के देश रहे हर दिशा में आगे में रहे इस तरीके की यवजना बनाने का काम हमारी सब की जिम्मेदारी है क्योंकि हमने आजादी बड़ी मुश्किलों से प्राप्त की है हम आजादी के पहले लोगों को देखें तो कितने लोगों ने बलिदान दिया कुर्बानिया दी कितने लोग परिवार के जेल में गए यह जो इत्यास है जब हम इत्यास को पढ़ते हैं तो नहीं तागत देता ने प्रेरक्ट देता हमें हमें अपने इत्यास को भी याद रहो आधुनिक्ता को भी याद रहो इसलिए जब हम अग्रेसेन माराज जी के जीवन को देखेंगे, उनके विचारों को देखेंगे, उनकी डुस्टी को देखेंगे, तो मैं लगेगा कितने साल पहले एक शाषक ने देश कैसा होना ची विचार किया था, आज वेसा ही देश हमारा बन रहा है, तो जितने भी लोगों की जीवने हम पढ़ते हैं, जितने भी लोग, हम जितने ही बड़े लोगों की जीवने आप पढ़ेंगे, कैसे अब्दुलकलाम आजाद ने अपनी पढ़ाई की, पढ़ाई करने के बाद दुनिया के सबसे बड़े विज्ञानिक बने, विभारत के र हमारी मन इस्ततियों को ठीक करने के लिए बहुत बड़ा साधन होता है जब कभी वेक्ति अपवाद में चल जाता है तो अवसाद वेक्ति भी गर किसी की पेड़ना देने वाली किताब को पड़े जनून वाली किताब को पड़े तो अवसाद खतम करकर ने लक्षों ने आत्मिश्वास से काम करने की तागत उसमें होता है इसलिए हमारा संब्रद गोरोशाली इत्यास और हमारा आज का भारत दोनों विचारों को लेकर हमें चलना है भारत का संब्रद गोरोशाली इत्यास हमें नई प्रण अदेगा नई काल करनी को उस्षा देगा तो बदलता भारत हम सब को नई दुनिया को देखती हुए नई चुनोतियों का मुकाबला करते के मुझे ही दुनिया के अंदर सर्षिष्ट बनना है मेरे को ही दुनिया का सबसे बड़ी आ इनुवेशन करन यहां पर इस इस्टूशन में हैं और इस्टूशन के जो ट्रस्टी लोग हैं उनका भी विचार के किस तरीके से समर्पित भाव से उन्होंने विध्याले बनाया माविध्याले बनाया टेक्निक एजूकेशन बनाया होस्पिटल बनाई ध्रमशाला बनाई उन्होंने अपने समाज के लिए समर्पित किया देश के लिए समर्पित किया उनके मन के विचार थे कि मैं ऐसे institution को खड़ा करूं ऐसे education संस्ताओं को खड़ा करूं अपने धन का कमाया धन समाज को समर्पित करूं और ऐसे institution की महाध्यम से मैं भारत के नोजवानों की जो बैतर बहुत दिख्षमता उस बहुत दिख्षमता को और बेतर करने में मेरा भी योगदान होना चीए इस लक्ष के साथ तश्टियों ने काम किया मैं उनको भी बहुत-बहुत साधवात देता हूं बधाय देता हूं मुझे आशा है इस institution में पढ़ने वा आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद है